आज हम लोग बात करेंगे Rank Math Pro plugin के review के बारे में क्या यह आप लोगों को purchase करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए क्या इसके advantages है क्या इसके disadvantages है सब कुछ आज के इस वीडियो में हाई गाईज मेरा नाम है क्रिपेश अडवानी यहाँ पर मैं help करता हूँ आप लोगो एक better software purchasing decision लेने के लिए आज जिस digital tool के बारे में हम लोग बात करने वाले है वो एक plugin है WordPress के लिए जिसको कहते हैं Rank Math Pro यह काफी popular plugin है अभी तक यह free में था अब इसका एक pro version में launch कर दिया है तो आज हम लोग pro version के जो features है उसके बारे में बात करेंगे क्या extra है वो चीज़ बात करेंगे और यह tutorial वीडियो नहीं है यहाँ पर मैं आपको सिफ features के बारे में बताऊँगा क्या features है और इसका क्या use है सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी है इसके pro version में वो यह है कि जो free version था उसमें कुछ changes नहीं करेंगे है उसमें से कुछ minus नहीं किया गया है जो pro version है उसमें enhancement किये गए है pro version के लिए तो यह एक अच्छी बात है क्योंकि मैंने बहुत सारी companies को ऐसे देखा कि पहले वो बहुत जादा दे देते हैं free में फिर pro version लाँच करते हैं फ्री वाले को cut कर देते हैं या limit कर देते हैं इस case में ऐसा नहीं हुआ है जो पहले free था वो अभी भी free है बिना किसी limitation के So before I talk about other features I would like to thank today's video sponsor Hostinger Hostinger एक affordable hosting service है जो कि beginners क्ले काफी अच्छी है easy to use है इसका uptime भी अच्छा है backup options भी आपको यहां पर मिल जाते हैं lightspeed servers का use किया गया है Singapore में servers है तो Indian users के लिए भी अच्छा है और अगर आप लोग मेरे नीचे दे गए link से purchase करोगे और enter करोगे coupon code क्रिपेश तो आपको मेरे training program में भी free entry मिल जाएगी जहां पर मैंने explain किया है कि hostinger को कैसे use करना है और अगर आप लोग को पसंद नहीं आती है तो आप लोग 30 days में full refund claim कर सकते हो सबसे पहला है यहां पर जो main feature है वो यह schema generator schema क्या होता है जैसे आप लोग Google में search करते हैं आपको कुछ snippets दिखते होंगे FAQ वाले snippets दिखते होंगे वो सब schema के तुरू आते हैं तो schema की बहुत importance है आज के time पर गूगल यह कहता है कि schema आपकी search engine के rankings को improve नहीं करता है directly लेकिन जब भी आपकी website में schema रहता है मानलो आपने कोई review लिखा है उसके नीचे star दिख रहे हैं अगर कुछ FAQ है तो महां पर users जादा click करते हैं और उसकी वज़े से CTR बढ़ता है और CTR की वज़े से आपकी page rankings बढ़ती है तो directly search engine rankings में effect नहीं पढ़ेगा लेकिन indirectly over the period of long time यहाँ पर definitely effect पढ़ेगा यहाँ पे इन्होंने तीन major improvements किये multiple schema लेके आएंगे लोग अब आप लोग schema को import भी कर सकते हो दूसरी website से और custom schema भी यहाँ पर अपना डाल सकते हो for example यह रहा एक schema generator अभी यहाँ पर एक article का है multiple schema में मुझे यहाँ पर दो तीन और schema चाहिए क्यों चाहिए रहेंगे मांदो है कि यहाँ पर मैं recipe लिख रहा हूँ तो schema generator पर जाऊँगा मैं एक और recipe के लिए मैं यहाँ पर एक schema को use कर लूँगा तो यहाँ पर यह मेरे दो schema हो गए अब मुझे यहाँ पर FAQ भी डालना है तो FAQ का भी schema लगेगा तो अब यहाँ पर मैं multiple schemas का use कर सकता हूँ इस pro plugin के साथ में पहले से फिए एक ही schema था तो मैं article भी लिखूँगा recipe वाला schema भी डाल दूँगा FAQ वाला schema भी डाल दूँगा अगला जो मुझे इसका feature अच्छा लगा है वो है import का अब जो भी यहाँ पर अच्छी websites है मैं उसका schema directly import कर सकता हूँ जैसे मुझे चाहिए recipe for chocolate cake मैं Google पर जाओंगा इसको यहाँ पर search करूँगा यह एक अच्छा लग रहा है recipe इसका schema भी ready है तो मैं सिफ इसका URL लूँगा मुझे इस website का schema अपनी website पर चीए schema आ जाएगा और यह schema मेरे पास आ गया है तो अब जो इसका main schema है वो है यहाँ पर इनकी recipe का मैं इसको use भी कर सकता हूँ preview भी कर सकता हूँ और preview में यह रहा पूरा schema आप लोग इसको चाहिए तो Google से test भी कर सकते कि किस type से इनका schema दिख रहा है मैं यहाँ पर test code पर click कर दूँगा वैसे schema वाली बाते आपको थोड़ी समझनी पड़ेगी कि schema कैसे work करता है किस type के schema होते है तो थोड़ी study आपको करनी पड़ेगी schema के उपर अगर आपको नहीं पता है तो देख सकते हैं page is eligible for rich results और यहाँ पर फिर मैं preview कर दूँगा कि किस type के result से दे रहा है इस type के यहाँ पर मुझे results देखने को मिल जाएंगे इस schema का गर मैं use करूँगा तो मैं इसको close करूँगा इसको यहाँ पर use पर डाल दूँगा क्योंकि मैं यहाँ एक recipe लिख रहा हूँ तो यह सारी मेरे पास चीज़े आ गई है अब बस मुझे इसको change करना है अपने हिसाब से यहाँ पर मुझे अपना URL डाल देना है name डाल देना है किसने लिखा है उसका नावन डाल देना है description बगर images बगर कुछ डाल देना है और recipe में कौन-कौन से steps रहेंगे ingredients रहेंगे वो सब डाल देना है और यहाँ से आप लोग delete भी कर सकते हो add भी कर सकते हो तो यह चीज मुझे काफी अच्छी लगएगी कि दूसरी जो successful websites है वहाँ से लेके आप उनका schema डाल सकते हो और एक better ranking भी ला सकते हो तीसरा जो यहाँ पर feature है वो एक custom schema का अगर आपको यहाँ पर अपने कुछ schema लिखने हैं अगर आप लोग थोड़े advanced user है तो फिर इसका भी use कर सकते हैं अब यहाँ पर हम लोग analytics के बारे में बात करेंगे यह वाला feature मुझे सब से अच्छा लगा है इस plugin में अगर आपने इस plugin को यूज किया है तो do let me know कि आपको सब से अच्छा feature कौन सा लगा है तो यहाँ पर यह dashboard है analytics वाला यह मुझे यहाँ पर अपनी search traffic बता रहा है impressions बता रहा है यह आपके google console से connect हो जाएगा देन महां से उठा के यह सारी reports बता देगा और यहाँ पर एक keywords को भी track कर सकता है कि कौन से winning keywords है कौन से keywords के ranking बढ़ रही है कौन से keyword के ranking कम हो रही है यह सब उसके बारे में यह से बता देगा मुझे और winning post कौन सी post मेरी जादा अच्छी rank कर रही है आज के time पर और कौन सी post मेरी lose भी कर रही है वो भी यहां से दिख जाएगा आपको तो यह मुझे काफी अच्छा feature लगा है इस tool का Site Analytics में basically आपको यह बताएगा कि आपने जो focus keyword डाला है उस article के लिए उसमें से कितनों ने good score किया है कितनों ने fair किया है और कितनों में आपने कोई data नहीं डाला है फिर SEO performance में आपको winning post और losing post दिखाएगा जो आपको यहां पर analytics पर dashboard पर दिखा रहा था अगला जो अच्छा feature मुझे लगा है वो एक keywords का यह वाली जो keywords की report है यह भी आपको dashboard पर मिल जाएगी थोड़ी लंबी report है आपको देखने को मिल जाएगी फिर यहां पर rank tracker का कि उस keyword ले आपके rank क्या है कितनी position पर आप लोग आ रहे हो क्या वो position कम हुई है नीचे गई है उसका graph भी दे देंगे अगर इस position में कुछ changes होंगे तो वो आपको mail करके बता दिये जाएंगे यह एक advanced feature है अगर यहां पर मैं post पर भी जाता हूँ मानलो यह वाली मेरी एक post है तो इस post का भी मुझे details दे देगा कि यहां पर इसका score क्या है page speed score क्या आ रहा है और यहां पर कुछ और नई चीजे भी आने वाली है SEO suggestions वगरे की post कैसी होनी चाहिए उस case आप से suggestions देगा trending का भी यहां पर है कि जो आपने focus keyword डाला है इस article के लिए उस वो trending कव रहता है कौन से season में उसके जादा interest शो होता है यह जो report है यह Google Trends से उठा के ला रहा है तो past 30 days का यह मुझे यहां पर बता रहा है मैं इसको आपर past 12 days भी कर सकता हूँ कि कौन से महीने में मेरा keyword यहां पर जाद अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो यहां पर एड़ ले रहा है ending में इस page में कौन-कौन से keywords इस page के लिए rank कर रहे है कौन से keywords पर आप कई वाला page आ रहा है यह वाली चीज़ भी बताता है तो एक advanced analytics tool आपको देखने को मिलता है इस छोटे से plugin में फिर यहां पर images SEO के भी functions और add कर दिये गए है missing alt attribute, missing title attributes यह दोनों पहले से थे अब caption भी अगर missing है अगर title भी missing है और अगर आपको title की casing को change करना है caps में था, उसको small में करना है सब को एक साथ तो भी आप इस advanced SEO, image SEO का use कर सकते हो फिर यहां पर redirection के function भी आ गए है अगर आपको redirection set करना है अगर आप लोग affiliate link यूज करते हो जब यह Facebook पे share हो रहा है तो मुझे इसके उपर एक icon चीए तो वो आप लोग डाल सकते हो कि play का icon आ जाए या फिर gift का icon आ जाए इसकी वज़े से जो CTR है social platforms पे वो थोड़ा बढ़ जाता है फिर अगर मैं इसके support की बात करों काप यह लोग reply भी करते हैं वो भी अच्छा है और जो इनका Facebook group है वो भी अच्छा है speed की बात करों तो speed यहाँ पर मुझे अच्छी देखने को मिली है कुछ major changes नहीं देखने को मिले हैं इस plugin की वज़े से यहाँ पर एक test website है जो मैंने set करी है hostinger के ऊपर kp test hosting 7.xyz पर इस पर मैंने use store rank math दोनों को डाल के देखा और दोनों को डालने के बाद 10 से 15 kb का बस size increase हुआ था उससे जादा यहाँ पर मेरा size increase देखने हुआ दोनों plugin ने speed के मामले में काफी अच्छा perform किया है एक और बात यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि यह जो है rank math इसमें आपको modules मिलते है modules को आप लोग turn off कर सकते हो जैसे modules है अब मालों है 404 monitor है मुझे नहीं चाहिए मुझे redirections नहीं चाहिए तो फिर आप लोग इसको turn off कर सकते हो यह आपकी speed में थोड़ा और help करेंगे तो यह modules वाला जो function है मुझे हमेशा से पसंद आता है और यह चीज मुझे इसमें भी देखके काफे अच्छा लगा है कि मुझे redirections नहीं चाहिए मैं कोई और plugin का use कर रहा हूँ यह एक टूल है लेकिन जब तक आप लोग वह चीज़े नहीं सीखोंगे तब तक यह टूल भी आपकी मदद नहीं कर पाएगा तो इस टूल इस आज गूड अज पर संद यूजिंग अब अगर इसकी प्राइजिंग के बात करों तो फिलाल यह launch offer में है जहां पर आपको $59 per year का मिल रहा है जहां पर आप लोग 1000 keywords को track कर सकते हो और schema generator भी है और $200 में आपको 20,000 keywords जहां पर मिल जाते हैं और अगर आप लोग किसी client की website पर काम कर रहे हो तो फिर आपको यह वाला plan लेना पड़ेगा एक और जो major pro है वो यह कि यह made in India है so that's good लेकिन इसमें कॉन भी है वो यह है कि अभी यह क्योंकि नया है free वाला तो बहुत पहले से था लेकिन जो यह pro वाले features यह अभी नया है तो इसमें कुछ ना कुछ bugs हैं कापी improvements करे जा रहे हैं constantly updates लाई जा रही है so जो major changes Rank Math Pro में किये गए हैं वो है schema और analytics में and अगर आपको यह दोनों feature चाहिए तो फिर आप लोग इसकी तरफ जा सकते हो अगर आपको नहीं चाहिए तो फिलाल के लिए आप लोगों के लिए Rank Math जो free वाला है उससे भी काम चल जाएगा used SEO से तो यह definitely better है यहां पर आपको काफी जारे features मिल जाते हैं जो कि आपको 2020 में जो SEO चल रही है उसके हिसाब से optimize करने में help करेंगे used SEO is good लेकिन वो समय के साथ में evolve नहीं हो पाया है so that's all for this one अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो उसको thumbs up दे दीजेगा चानल को subscribe कर लीजेगा and I will see you guys in the next one good bye